नमस्कार दोस्तों, मैं हूं abhinav singh और आज फिर से आप सभी का स्वागत है। आज 20 फरवरी 2023, यानी कि आज जो भी क्वेश्चंस मुझे मिले हैं इंपॉर्टेंट, उस पर मैं डिस्कस करूंगा। ठीक है, तीन लोगों का नाम लिखा है मैंने, आकांक्षा सिंह, सीमा चौरसिया, ऋचा शुक्ला। अब ये तीनों लड़कियां हैं, लड़की जब क्वेश्चन ही नहीं भेजेंगे तो मैं क्या करूंगा, है ना? नहीं तो कहोगे लड़कियों के नाम लिखते हैं सर से, बस ऐसा मत सोच लेना कोई। आज लड़कियों ने ही क्वेश्चन भेजा, बल्कि मुझे दिखा जो वही लिया मैंने, है कि नहीं? थोड़ा सा फीडबैक देते हैं, उसके बाद आगे बढ़ते हैं भाई। देखो ऋचा शर्मा, आज मेरा एग्जाम था और मैं दावे के साथ कह सकती हूँ कि जो भी सर का पीडीएफ पढ़ लेगा 100% परीक्षा पास कर लेगा। आज मेरे एग्जाम में लगभग 80 से ज़्यादा प्रश्न एकदम हूबहू आए थे ऑप्शन के साथ। पहले मैं नहीं मानती थी, लेकिन अब मुझे भरोसा हो गया। तो देर आए दुरुस्त आए, है कि नहीं? भरोसा होना चाहिए। शिवा पाल कह रहे हैं कि सर आज मेरा एग्जाम था और मैं ज़्यादा पढ़ा भी नहीं था, बट पेपर बहुत अच्छा, आपका कंटेंट एकदम सुपर्ब है, थैंक यू सो मच। ये सब चीज़ें, बस ज़्यादा फीडबैक भी आज नहीं लिया मैंने, इतना लिया, टाइम की भी समस्या है। जैसे पहला क्वेश्चन ये है, इसको आकांक्षा ने इंस्टाग्राम पे भेजा और मुझसे बोला कि सर डीसीबी जो बैंक है, आपने डीसीबी बताया था, लेकिन डीसीबी तो ऑप्शन में था ही नहीं। अब आप बताओ कि अगर डीसीबी ऑप्शन में नहीं होगा तो मैंने वो भी बताया था, तब क्या करना है आपको, और आप लोग समझते हैं। आप बताओ कि इसका उत्तर क्या होगा। ठीक है, नाम भी लेना है, आज नाम कम लूंगे तो ना ध्यान रखना। ईरम बानो, तुषार, राज, मयंक मिश्रा, अवनीश कुमार, सुभी, अरे मैं बहुत अच्छा हूँ, अच्छा, प्रतिभा, मीनू, रुचि, मोहम्मद सलीम, रेनू यादव, रामराज, श्लेषा, रियाज, अंश, रजनीश, और कौन है भाई, छाया, हिमांशु, खुशी, शिल्पा, सभी का बहुत स्वागत है। ये बताया था कि नहीं क्वेश्चन बताया था ना? सब उत्तर भी दे रहे हो कि नहीं दे रहे हो भाई? उत्तर भी आ रहा देखो लोगों का, तो उत्तर तभी आ रहा, बताया था भी था, है ना? तो मैंने क्या बताया था कि जब ये वाला क्वेश्चन देखो, थोड़ा सा डिफरेंस होता है दोनों क्वेश्चन में। ये क्या है, आधार नंबर के साथ देखो, रुपे एटीएम और माइक्रो एटीएम कार्ड किस बैंक ने जारी किया, तो बैंक ऑफ इंडिया। किसने जारी किया? Bank of India. अगर ये वाला डीसीबी वाला आधार बेस्ड एटीएम पूछेगा, सिर्फ इतना ही पूछता है, तो डीसीबी ने जारी किया। लेकिन इतना पूछे आधार नंबर के साथ और पहला रुपे, तब आपको बैंक ऑफ इंडिया करना है। ठीक है, उमंग ऐप कब लॉन्च हुआ? उमंग ऐप कब लॉन्च हुआ बताओ।
उमंग ऐप कब लॉन्च हुआ बताओ, ये भी क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है और सब जानते हो, पूछा जाता है बराबर भाई। 2016 में हुआ था, 17 में हुआ था? हाँ हाँ हाँ, मोहम्मद सलीम पूरा इतिहास बता दिया उसका। हम्म, कोई बात नहीं। 2017 में 26 नवंबर, ये तेरह से तेरह भाषाएं हैं, 100 से ज्यादा लैंग्वेज ओ सर्विसेज ये देता है उमंग। E governance सुविधा प्रदान करता है ये भारत देश में। ठीक है भाई, याद रखना इतना चीज। Unified application for new age governance इसका फुल फॉर्म है। Unified mobile application for new age, new age governance. ठीक है, तेरह लैंग्वेज, तेरह लैंग्वेज को सपोर्ट करता है अभी ये। उससे ज्यादा पूछे तो रॉन्ग, गलत कर देना। क्वेश्चन आता है कितने भाषा सपोर्ट करता है, कुछ ऐसे पूछेगा। और 100 प्लस क्या 150 प्लस, 165 के करीब, मतलब 150 के प्लस ये सर्विसेज देता है। तो 100 प्लस पूछता है क्वेश्चन में, 100 प्लस आएगा आपके एग्जाम। इतनी चीजें मालूम होगा आप कर ले जाओगे। अगर 4 बार डब्ल्यू हो तो उसका फुल फॉर्म क्या होगा? वैसे तो वर्ल्ड वाइड वेब होता है। कौन कर रहा है? मालती भारती सर, आज मेरा पेपर था, सब आपका पढ़ाया आया था। वाह। आकाश सिंह कह रहे हैं नाम ले लो, नाम मत लो, बाद में जो पढ़ते हैं सब गुस्साते हैं मुझसे। इसका हो जाएगा ये सी नंबर वाला। वर्ल्ड वाइड वेब तो होता होता है, बस वॉर्म लगा देना, थोड़ा गर्म हो जाएगा अगर चौथा डब्ल्यू लग गया तो। एस ए एस का फुल फॉर्म क्या होगा बताओ। देखो जिसका पेपर आने वाले दिनों में है वो लोग बस जैसे सब बता रहे हैं, देख ही रहे हो, अच्छा जा रहा है ना सबका, जो पढ़ा होगा उसका अच्छा जाएगा, पक्का बता रहा हूँ। पास तो हो ही जाओगे अगर पढ़े होगे तो ठीक ठाक, थोड़ा सा इतना जान लेना बस। कोई और कर, आयुष करें, कौन से क्लास से आया था भैया ई बुक, और कौन से क्लास से?
वैसे सब क्लास करना, ये मत सोचना कि कोई बोल रहा है मास्टर क्लास तो वही पढ़ो, कोई बोल रहा है मैराथन तो वही पढ़ो। ठीक है, मैराथन तो पढ़ लोगे, जो मैराथन पूरा पढ़ा होगा ना और आगे जैसे सुपर मास्टर, तो उसका बहुत अच्छा पेपर जाएगा। स्टैटिकल एनालिसिस सिस्टम, सीडी का आविष्कार कब हुआ? सीडी का मतलब होता है कंपैक्ट डिस्क, इसका फुल फॉर्म कंपैक्ट डिस्क, और ये जेम्स रसेल इसके फाउंडर हैं, माने जाते हैं, इन्होंने इसका इन्वेंट किया और 1979 में ये शुरू हुआ। उमंग ऐप, ये देखो अभी क्वेश्चन चर्चा हो रही थी, कितनी कितनी भाषाओं को सपोर्ट करता है, अभी मैंने बताया आपसे तेरह भाषा, इसमें ज़्यादा कुछ सोचना ही नहीं है, तेरह भाषा सपोर्ट करती है ये। क्यूआर कोड का फुल फॉर्म बताना है आपको। अब क्यूआर के बारे में क्या क्या क्वेश्चन आ सकता है, इसको किसने बनाया, इसको बनाया डेंसो वेब ने। और क्या पूछ सकता है, कब बना, उन्नीस सौ चौरानवे में, है ना, ये पहली। और दूसरी चीज ब्लैक एंड व्हाइट होता है ये, व्हाइट। और क्या पूछेगा, और स्क्वायर होता है ये, ऐसे स्क्वायर में रहता है ना इसे, ये सब चीजें पता होगी तो आप आसानी से कर लोगे। QR code quick response D number पे लिखा है। इतनी चीजें अगर आपको पता होगी तो बड़ी आसानी से कर लोगे, ये बात याद रखना है। हाँ, टू डी भी होता है, देखो तुषार बता रहे हैं टू डी होता है, और सेवन जीरो एट नाइन इसमें इसकी साइज होती है करेक्टर, ये टू डी होता है भाई, और सेवन जीरो एट नाइन इसमें स्टोर हो सकता है, ठीक है। ये सब चीजें आपको मालूम होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, ये सीलिंग नाइन्टी सेवन सेवन। अच्छा, कोई मुझसे बोला कि यहाँ पे माइनस था, जैसे माइनस नाइन्टी सेवन सेवन, अगर ये होगा तो ये ऑप्शन फिर अगर यहाँ पे माइनस लग जाता है, बता देता हूं मैं सारी चीजें आपको, आपको पता होना चाहिए। रिजल्ट कब आएगा, कौन पूछ रहा, आयुष। रिजल्ट अभी अगले महीने आएगा ना भाई, ठीक है, नेक्स्ट मंथ आएगा रिजल्ट। पिक्कू कह रहे मुझे भूल तो नहीं गई? नहीं भैया पिक्कू, अभी कल नाम लिया था, मैं कैसे भूल जाऊंगा, मैं किसी को भूलूंगा नहीं, इतना जान लेना। आप लोग भूल जाओ अलग बात है। अगर ये क्वेश्चन पूछता है तो आप इससे इससे जब करोगे तो एरर आएगा एक, याद रखना। अगर माइनस यहां लगता है तो एरर आना चाहिए, एरर आएगा, माइनस पे काम नहीं करता ये सीलिंग, हाँ प्लस पे काम करता है। अगर प्लस पूछे तो सात का डिविजिबल आएगा, सत्तानवे से जस्ट ऊपर वाला।
चौदह सत्ते अट्ठानवे, तो अट्ठानवे इसका उत्तर हो जाएगा। सीलिंग एक होता है फ्लोर, फ्लोर भी पूछेगा, अगर फ्लोर यही सेम क्वेश्चन फ्लोर में पूछ ले तो थोड़ा सा उत्तर इसका जस्ट इसके नीचे वाला आएगा, तेरह सत्ते इक्यानवे, इसका उत्तर आ जाएगा इक्यानवे। मतलब सात से वो भी कटेगा लेकिन कम वाला, वो भी सात से कट रहा है ज्यादा वाला, जैसे अट्ठानवे इक्यानवे, इसके सत्तानवे के पहले होता है इक्यानवे जो कि सात से कटता है, और सत्तानवे के बाद अट्ठानवे होता है जो कि सात से कटता है। तो हमको बस मतलब होता है कि जो यहां पे लिखा हो बाद में उससे कटना चाहिए, बस यही इंपॉर्टेंट है। ये बात आपको ध्यान में रखना है। अगला देखते हैं, कोई भी क्वेश्चन दे सकता है। ये सत्तानवे सात के अलावा बहुत सारे प्रश्न एग्जाम में आते हैं, सत्तानवे मतलब कुछ भी दे देते हैं, तो आपको समझना जरूरी है कि वो डिविजिबल होना चाहिए बस। बीडीयू किस प्रकार का उपकरण है, बीडीयू किस प्रकार का उपकरण है, which type of device is BDU. तो बीडीयू का फुल फॉर्म होता है विजुअल, जो कि चर्चा मैं अक्सर करता रहता हूं, डिस्प्ले यूनिट, ठीक है। और यहां विजुअल के जगह पर अगर आप वीडियो भी कर सकते हो तो ये गलत नहीं माना जाता है, ये भी ध्यान रखना। वही चीज होता है बस, लेकिन उसका जो एक्चुअल है वो विजुअल ही होता है, वीडियो भी कभी-कभी कह देते हैं, तो ध्यान रखना है। इस ये हो एक तरह का क्या है, आउटपुट डिवाइस है, आउटपुट डिवाइस है। ये देखो लिब्रे ऑफिस सॉफ्टवेयर हम चला सकते हैं, कहाँ कहाँ पे चला सकते हैं, मैक में, लिनक्स में, यूनिक्स में, या फिर विंडोज में, कहाँ पे। बीडीयू इनपुट नहीं है भाई, कौन कह रहा है? सक्सेस पथ सर आज मेरा एग्जाम था, बहुत अच्छा गया आपकी कृपा से, बहुत बढ़िया भाई, अच्छा ही जाना चाहिए। पिक्कू सर आपको पता है मेरे को बस आपकी पढ़ाई समझ में आया रही है, तो आप ओ लेवल को भी पढ़ाई शुरू कर दें। बहुत जल्दी भाई ओ लेवल में शुरू करने वाला हूँ, इतना समझ लो। ओ लेवल थोड़ा सिलेबस बहुत बड़ा है, समझ रहे हो बात, इसके चक्कर में थोड़ा डर लगता है हाथ लगाने में। मेन चीज़ लगा दिया तो फिर अगर आप तो शुरू कर पूरा करना पड़ेगा, इसलिए हाथ अभी लगाया नहीं। बात समझ रहे हो कि नहीं? बीच में भागूंगा तो आप लोग कुछ कहोगे, है ना। और उसके लिए टीचर भी मैं ढूंढ रहा हूँ दूसरा भी, कुछ चीज़ें वो लोग बताएंगे भाई बड़ा है तो कुछ चीज़ें सब मिल के पढ़ाएंगे तभी तो होगा, उसमें थोड़ा सा पैसा भी लगे, याद रखना, समझ रहे हो बात? चलेगा ना, सबसे कम ही रहेगा जो और लोग लेते होंगे, बहुत कम रहेगा। अब आप इंस्टीट्यूट में जाओगे तो अच्छा खासा फी ले लेते हैं, आप जानते होंगे पंद्रह हज़ार बीस हज़ार जो भी ले लें, पच्चीस हज़ार, तो ऐसा हमारा नहीं रहेगा, हमारा हज़ार पंद्रह में पूरा, ऐसा सोचा हूँ, कम ही में रहेगा, इतना समझना। टीचर भी रहेंगे तो उनको भी चाहिए ना कुछ भाई।
क्यों? चलो ये देखो, ये हो जाएगा लिनक्स, मैक, विंडोज, तीनों में, मतलब सब में, लिब्रे ऑफिस सब में चलता है। राइटर स्टेटस बार में निम्नलिखित में से कौन सा प्रदर्शित नहीं होता है? स्टेटस बार मतलब समझते हो कि नहीं? ये जो ये स्टेटस बार ही है, नीचे जो दिख रहा है ना, ये स्टेटस बार है, इसको स्टेटस बार कहते हैं। जो सबसे नीचे किसी चीज में, जैसे ये राइटर पूछ रहा है, वर्ड में, राइटर में, एक्सेल में, कैल्क में, हर चीज में एक नीचे एक पट्टी बनी होती है, उससे भी नीचे होता है टास्क बार। देखो इसको मत समझ लेना आप, ये, ये अलग है, इसको टास्क बार कहते हैं। इससे ऊपर जो होगा, टास्क बार से ऊपर, ये जैसे ये है यहां पे होगा, उसको बोलते हैं स्टेटस बार। स्टेटस बार को हम क्या नहीं होता, करेक्टर होता है वहां पे, ठीक है, वर्तमान पृष्ठ संख्या होगा, शब्दों की संख्या होगा, बस यही नहीं होगा, कंप्यूटर का नाम वहां पे नहीं होता है, ठीक है। ये वाला देखो, LibreOffice Calc में सेल के अंदर एक नई लाइन या पैराग्राफ बनाने के लिए कंट्रोल के साथ कौन सी का इस्तेमाल किया जाता है? क्या चीज? नई लाइन बनाना है तो। सर आज मेरा एग्जाम था, बहुत अच्छा गया आपकी कृपा से। देख लिया भाई, देख लिया मैंने। सर कल मेरा ट्रिपल सी का पेपर आज बहुत अच्छा हुआ। कौन कह रहा है भाई ये? अभिषेक, अभिषेक तिवारी। इस बार ज़्यादा सबका अच्छा जा रहा है, क्यों? एंटर दबाना है, एंटर से क्या नई लाइन शुरू हो जाएगा और क्या। यदि आप कोई दस्तावेज साझा करना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि लोग बस इसे देख सकें, एडिट ना कर सकें, उसमें कुछ ना कर सकें, ऐसी स्थिति में हम क्या करते हैं? तो ऐसी स्थिति में दोस्तों हम पीडीएफ, पीडीएफ क्या होता है? पोर्टेबल डॉक्यूमेंट होता है, फॉर्मेट, फाइल फॉर्मेट है। तो पोर्टेबल में क्या होता है कि पीडीएफ का मतलब पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट फाइल। तो ये क्या होगा, इसमें आप सिर्फ रीड कर सकते हो, बाकी कुछ भी नहीं कर सकते। ग्राफिकल यूजर वातावरण में कौन सी डिवाइस स्टैंडर्ड पॉइंटिंग डिवाइस के रूप में कार्य करती है? Which device is used as the standard pointing device, ये आपको पता होना चाहिए बस। और ग्राफिकल एनवायरनमेंट में, हाँ ग्राफिकल यूजर एनवायरनमेंट में कौन सी करती है। आज लाइक देख रहा हूं बहुत कम लोग की हो, क्या बात है भाई, अलग से कहना पड़ेगा, मतलब बिना बोले लाइक नहीं करते आप लोग, चिल्ला चिल्ला के बोलूं लाइक करो तब है, ऐसा भी नहीं ठीक है। माउस, माउस ही होता है आपका उत्तर। एक बार देखो दबाओ सब लोग साथ में दबाना, ठीक है। अभी पांच लोग दबाए, देखता हूं जल्दी से मारो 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 मारो, दस लोग हो गए।
सब लोग दबाओ एक साथ में, कितना बढ़ता अरे वाह, बीस लोग, बीस बढ़ा भी तो झटके में भाई। और बढ़ाते रहो, बढ़ाता भी कुछ नहीं बढ़ा भाई, जितने लोग हो सब सब लोग तो बढ़ाओ एक बार। मैक्सिमम वैल्यू आपको बताना है किसमें, ऑटो रिकवरी। डिफॉल्ट वैल्यू जब पूछता है, इसी का क्वेश्चन आ गया ना, डिफॉल्ट वैल्यू आपसे पूछेगा। डिफॉल्ट पूछे तो दस मिनट होता है, आप लोग समझते हो ये बात, मैंने आपको कई बार चर्चा इसका किया है। जब डिफॉल्ट पूछे तो दस मिनट करना है आपको, लेकिन मैक्सिमम पूछे तो कितना करना है, ये क्वेश्चन मैं पहले भी बताया, वैसा नहीं है, लेकिन मैक्सिमम पूछा है तो आप लोग को मालूम है कि नहीं, देखे हो वीडियो क्वेश्चन कि नहीं देखे हो भाई। कर दिया लाइक, अमन कुमार ने कर दिया, शिल्पा ने कर दिया, और कौन किया भाई, काफी लोग अभी भी नहीं किए हैं। कोई बात नहीं बच्चा, कोई बात नहीं। ये हो जाएगा सिक्सटी, कितना हो जाएगा सिक्सटी मैक्सिमम, मिनिमम एक होगा, मैक्सिमम साठ होगा और डिफॉल्ट दस होगा। तीनों आपको मालूम होना चाहिए। लिब्रे ऑफिस राइटर का default highlight colour, default highlight colour, colour क्या होगा? अंजलि मौर्य ने कर दिया, और कौन किया भाई? रितेश ने किया, खुशबू, लड़कियों ने सारा कर दिया होगा, मुझे पता है, इसलिए उनका नाम आता है ज़्यादा। लड़के लोग गद्दारी कर रहे हो भाई, क्यों? इसका हो जाएगा येलो, क्या होगा? येलो। लिब्रे ऑफिस पावर पॉइंट किस नाम से जानते हैं? Writer, draw, Impress, Calc. मिनस टेक्निकल ज्ञान मैंने भी कर दिया, कौन करा? साहिल प्रजापति। करो भाई। तो इंप्रेस आपको, जैसे इसमें क्या होता है, पावर पॉइंट जो होगा ये एमएस ऑफिस में पावर पॉइंट इसको कहते हैं और इसमें इंप्रेस कहते हैं, वैसे इसको प्रेजेंटेशन कहते हैं। क्या कहते हैं? प्रेजेंटेशन कहते हैं, ठीक है। कैल्क को स्प्रेडशीट कहते हैं। क्या कहते हैं? स्प्रेडशीट कहते हैं। और यही चीज एक्सेल कहा जाता है किसमें? एमएस ऑफिस में। राइटर को हम डाक डॉक्यूमेंट कहते हैं वैसे, और यही चीज एमएस वर्ड कहा जाता है उसको, एमएस वर्ड के नाम से जानते हैं, मतलब एमएस ऑफिस में जो होता है वर्ड के नाम से जाना जाता है। क्या समझे?
आगे बढ़ते हैं, परिणाम राउंड वाला क्या आएगा, दो अगर है 175 के साथ। सर मेरा नाम ले लीजिए, कौन है भाई, नाम तो लिखा ही नहीं है तो कहाँ से लो, क्या लिखे हो ये, किस भाषा में समझ में आ रहा है, कोई बताओ भाई क्या लिखे हैं ये। हाँ मैंने लाइक कर दिया, कौन, इरम ने लाइक कर दिया, शिवानी ने लाइक कर दिया। इसका क्या होगा भाई, देखो मैंने आपको समझाया था, राउंड और ट्रंक दो चीज पूछेगा, एकदम ऐसे ही पूछेगा। राउंड 175 माइनस टू और ट्रंक 175 माइनस टू अगर दोनों पूछे तो क्या दोनों में सेम आएगा कि अलग अलग आएगा? ट्रंक में आएगा 100, तो भाई इसमें क्या आएगा, 100 तो है इसी ऑप्शन में है नहीं, इसमें आएगा 200। अच्छा दोनों में अलग अलग क्यों आ रहा है? ट्रंक तो अगर यहां पे माइनस दो लिखा है तो दो अंक को जीरो बना देगा, उसका काम ही यही है, इधर वाले दो अंकों को जीरो बना दे, बस वो यही काम करता है, इन दो को जीरो बना देगा। ट्रंक जब भी पूछे तो ट्रंक में जीरो बना देना, लेकिन राउंड में ध्यान रखना जीरो तो बनाना ही है, इन दोनों को जीरो बना देना पहले, लेकिन ये जो जीरो बनाना पांच और सात जो लास्ट में जीरो बनाना, इसको इसी पे आपको ध्यान देना है ये क्या है। अगर यही जीरो से लेके फोर तक हो या फिर फाइव से लेके नाइन तक होगा, दो ही विकल्प हो सकता है कि नहीं? कहे तो हाँ बात तो सही है, ये तो जीरो से लेके फोर तक होगा या तो सात, पांच से लेके नौ तक होगा। अगर पांच से लेके नौ तक होगा तो यहां जो एक है ये जो लिखोगे एक बढ़ जाएगा, दो हो जाएगा। और अगर जीरो से लेके फोर तक, अगर यही वन फोर फाइव होता, यही चीज वन फोर फाइव माइनस टू पूछा होता राउंड में, तो यही बढ़ता नहीं, बराबर सौ आ जाता। क्या समझे? इसका उत्तर दो सौ हो जाएगा, लेकिन सारी चीजें जो मैंने समझाया समझ में आना चाहिए। लिब्रे ऑफिस इंप्रेस व्यू जो केवल टेक्स्ट प्रदर्शित करता है वह है। मार्च का एडमिट कार्ड कब आएगा? बहुत जल्दी आएगा, टेंशन मत लो।
अभी तो अप्रैल, अ, मतलब फरवरी वालों को हो जाने दो, उसके बाद आएगा एडमिट कार्ड। इंप्रेस व्यू जो केवल टेक्स्ट प्रदर्शित करता है उसको क्या कहते हैं? तो उसको कहते हैं आउटलाइन व्यू। क्या कहते हैं? आउटलाइन व्यू, जो सिर्फ टेक्स्ट प्रदर्शित करता है। कौन सी इकाई उपयोगकर्ता को मशीन पठनीय रूप में परिवर्तित करती है? अक्सर चर्चा करता रहता हूं इन सब के बारे में मैं। इसको कहते हैं कौन सा यूनिट भाई? स्क्रीन साफ नहीं दिख रहा है, कौन सा वो यूज करो सिम कार्ड, कौन से कंपनी का? हम्म, तो इसको इनपुट यूनिट करना, क्योंकि देखा होगा आपने जब हम कोई चीज इनपुट करते हैं तभी तो दिखता है, हालांकि वो आउटपुट जो दिखता है वो आउटपुट होता है, लेकिन इनपुट अगर समझाएगा नहीं, जैसे आपने पी लिखा तो कौन बताया पी लिखा? इनपुट ने बताया ना पी लिखा, इसीलिए इनपुट यूनिट इसका उत्तर हो जाता है। मैं भी पहले सोचता था यार आउटपुट हो, यूनिट होना चाहिए, जैसे इसमें क्या होता है ज्यादातर लोग आउटपुट यूनिट कहेंगे, लेकिन फिर बाद में ऐसे ऐसा पता चला कि नहीं यार इनपुट यूनिट ही होगा। रोम अस्थिर होती है, अस्थिर मतलब वोलेटाइल बोल रहा है। वोलेटाइल का मतलब होता है जो लाइट से चलता है उसको वोलेटाइल बोलते हैं, जिसमें बिजली से चले वो वोलेटाइल है। अगर पावर बंद तो वो भी बंद, पावर शुरू तो भी शुरू। तो रोम क्या ऐसे होता है क्या? तो इसका हो जाएगा उत्तर नो। रोम बिना पावर के चलता है, नॉन वोलेटाइल होता है। यहां पे हो इसके साथ नन लग जाएगा, ठीक है। अगर रैम पूछता तो रैम बिल्कुल वोलेटाइल मेमोरी होता है। रैम जो होता है वो वोलेटाइल मेमोरी होता है, याद रखना आपको सबको। रैम जो होता है वोलेटाइल मेमोरी होता है, लेकिन रोम नहीं होता है। रुपे डेबिट कार्ड निम्न में से किसके समान है? तो ये सिंपल सा प्रश्न है, ये दोनों सिंगापुर और चाइना यूनियन पे दोनों के समान है, ठीक है। ये नया नया मार्केट में प्रश्न दो महीने से चल रहा है, ये बात ध्यान रखना आपको। ये देखो, दो अलग अलग लाइन को आपस में जोड़ा जा सकता है, कैसे? थैंक यू सर, सब बड़ा थैंक यू दे रहे हो कौन? सुस्मिता राणा, तुषार को thank you, Tushar gold. Sir आज मेरा एग्जाम था, एक क्वेश्चन आया था, क्या क्वेश्चन आया था भाई?
इसका हो जाएगा ब्रिज। क्या हो जाएगा? ब्रिज। नेटवर्किंग में हार्डवेयर या भौतिक पते को क्या कहते हैं? सब लोग जानते हो ये बात। सुप्रिया चौरसिया क्लियर नहीं दिख रहा है सर, वही सिम कार्ड वाली प्रॉब्लम है, नेटवर्क थोड़ा बहुत है। हम्म? अच्छा, रोलेक्स नाम है, इतनी देर से वही बता रहे हैं, रोलेक्स नाम है भाई। रोलेक्स वाले का नाम कह रहे हैं लेने के लिए ले ले रहा हूं, नाम तो रोलेक्स है ही नहीं, तो कंपनी है भैया। हम्म, इसको कहते हैं मैक एड्रेस। मैक एड्रेस के बारे में क्या क्या जानते हो आप लोग? ये एक हेक्साडेसिमल होता है, वही मैं बताऊंगा जो क्वेश्चन पूछता है, ठीक है। Point number one hexadecimal, point number two ये 48 बिट्स का होता है, याद रखना बिट्स का। यही अगर बाइट में पूछे तो आठ छह अड़तालीस छह बाइट का होगा। ये फिजिकल एड्रेस होता है, बता ही रहा है। मैक का फुल फॉर्म पूछेगा तो मीडिया एक्सेस कंट्रोल कर देना, ठीक है। इतनी चीजें आपको ध्यान रखना है इसमें। आगे बढ़ो। प्रोसेसर यूज करते समय डेटा और प्रोग्राम कहां स्टोर होते हैं? वो स्टोर होते हैं मेन, सेकेंडरी डिस्क, प्रोग्राम, ये सब दिया हुआ है। बताओ भाई, तो इसको सब लोग सेकेंडरी मेमोरी बता रहे हो? नहीं भाई, ये प्राइमरी मेमोरी, मेन मेमोरी में होता है, ध्यान रखना आप लोग। रैम में होता है ना, रैम में। रैम क्या है? रैम एक मेन मेमोरी में आता है, रैम ही उसका उत्तर होगा, ध्यान रखना। अगर जैसे लिख देता रैम, रोम, हार्ड डिस्क, ये सब, तो आप रैम करते, रैम मेन मेमोरी रैम को कहते हैं, और रैम में ही होता है ये। वैसे रोम को भी मेन में ही आ जाता है, लेकिन रोम इसका उत्तर नहीं होगा, रैम होगा। यूएसएसडी किस आवृत्ति पर काम करता है? मेन चीज क्या होता है ना, जब आप कोई काम करते हो कंप्यूटर में, जैसे अभी मैं ये पढ़ा रहा हूं ना, ये सब रैम में हो रहा है, और रैम इसलिए कहा जाता है ये नॉन वोलेटाइल है। क्यों? अच्छा ये बताओ, जैसे कोई चीज आप कंप्यूटर में खोल रखे हो, अगर आप उसको बंद करके फिर से खोलते हो तो रह जाता है उसमें से, सब गायब है कि नहीं? मोबाइल में आप मान लो यूट्यूब चला रहे हो और डायरेक्ट आप क्या करें, रीस्टार्ट कर दिए या फिर बंद कर दिए, पावर ऑफ कर दिए, फिर जब खोलोगे तो क्या वो बचा रहेगा आपका जो? नहीं, वो रैम में होता है। रैम इसलिए कहते हैं रैम, रैम जो होता है इन वोलेटाइल मेमोरी होता है। वोलेटाइल का मतलब पावर रहेगा तभी काम करेगा, पावर जाने के बाद गायब।
इसीलिए जो भी काम, जैसे आप लोग यूट्यूब देख रहे हो, वो कहां पे हो रहा है? रैम में हो रहा है, और रैम के दम पे चल रहा है यूट्यूब आपका। गेम खेल रहे हो रैम में हो रहा है, व्हाट्सएप चैटिंग कर रहे हो रैम में हो रहा है, फेसबुक देख रहे हो रैम में, इंस्टाग्राम चला रहे हो रैम में, सब कुछ रैम में होता है। इसीलिए पूछते हैं कितना रैम है भैया मोबाइल का, इतना ले ले रैम, आठ जी बी, चार जी बी, बारह जी बी जो भी ले लो। होता है कि नहीं होता? दो जी बी, तीन जी बी, चार जी बी, कितना रैम ले लें सही रहेगा। तो रैम सिर्फ वही करता है जब आप काम करते हो। कुछ लोग कहते हैं ज़्यादा रैम रहेगा तो ज़्यादा तेज चलेगा, ऐसा कुछ नहीं, तेज या स्लो की बात नहीं होती, वो प्रोसेसर के ऊपर डिपेंड करता है। प्रोसेसर आपका कितना है, कैसा है, अच्छा वाला है, गड़बड़ वाला है, तेज चलने वाला है, उसे डिपेंड करता है आपका कंप्यूटर या फिर मोबाइल कितना तेज चलता है। रैम सिर्फ लोड लेता है, लोड कितना लोड ले सकता है। जैसे बड़े बड़े गेम खेलना है तो आपको रैम ज़्यादा होना चाहिए, क्योंकि गेम की कैपेसिटी बहुत ज़्यादा होती है। ये सब चीज़ें होती हैं, समझदार आप लोग हो ही, है ना। जीएसएम नेटवर्क समझदार होते नहीं तो आप मुझसे क्यों पढ़ते। Flat bed is a type of scanner. Flat bed एक प्रकार का स्कैनर है, तो क्या करोगे सर? मैं कौन कह रहा है? सुनी साहिल प्रजापति सर, मैं आपका आज ऐप लोड किया, डाउनलोड किया ना यार, लोड किया कह रहे हो यार, डाउनलोड किया, ट्रू हो जाएगा, ठीक है। ड्रम स्कैनर, हैंडल स्कैनर सब डाउनलोड करके रखना, जिसको लेबल भी करना है डाउनलोड करके रखना, जब तक मैं बताऊंगा नहीं कुछ मत करना उसमें, जैसे कोई कोर्स वगैरह खरीदने मत लगना जब तक मैं ना बोलूँ। हाँ, ई बुक जिसको लेना हो ले सकते हो, ट्रिपल सी से रिलेटेड जो भी उसमें है उसको ले सकते हो आप, लेकिन बाकी कुछ उसमें लेना मत अभी जब तक मैं कहूँ ना। जब मैं बताऊंगा सारी चीज़ें उसके बाद लेना। समझ रहे हो बात कि नहीं? हाँ, डाउनलोड करके रखना सब लोग, जिसको वो लेबल वगैरह करना है, सब कुछ करना है, वो चीज़ है। क्या मैंने बताया? ट्रू बताया। ड्रम स्कैनर, हैंडल स्कैनर होता है। भारत में यूएसडी कब लॉन्च हुआ बताओ? यूएसएसडी कब लॉन्च हुआ? Global system for mobile communication, GSM का फुल फॉर्म होता है। सर आप कहाँ से हो? मैं भाई प्रयागराज में हूँ इस समय, इतना जान लो। अभी कहाँ पे हूँ? मैं प्रयागराज में हूँ, इलाहाबाद में हूँ, यहीं से पढ़ा रहा हूँ, यहीं से लाइव क्लास कर रहा हूँ, उत्तर प्रदेश। समझ रहे हो बात?
यूएसएसडी कब लॉन्च हुआ? मयंक कह रहे हैं नाम ले लो, मयंक भाई ले लिया, अब टेंशन मत लो। क्या क्या बता रहे हो सब भाई? 2017, 2017 में हुआ था यूएसडी, सब 2017 ही बता रहे हो। आदर्श करें 2012। <laughs> कब लॉन्च हुआ था भाई? तो देखो ये जो 2017 है बोल रहे हो ना, ये इसका नहीं है यार, 2012 में यूएसडी। देखो पहली बात यूएसडी का मतलब समझ लो आप लोग, इसका फुल फॉर्म तो होता है अनस्ट्रक्चर्ड सप्लीमेंट्री सर्विस डेटा, ये तो इसका फुल फॉर्म है, ठीक है। अब ये होता क्या है, जब आप मोबाइल में कभी-कभी इसे लिखते हो ना स्टार वन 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 हैज, तो यही है यूएसएसडी कोड। लेकिन इसको बैंक से कब जोड़ा ये इंपॉर्टेंट है। इसका मतलब ये बैंक का कोड होता है, ये नहीं, बैंक का, का कोड जो होता है वो स्टार डबल नाइन हैज होता है, ठीक है। और 2012 में बैंक से जोड़ना शुरू हुआ था, लेकिन अच्छे से नहीं, जैसे एक थोड़ा थोड़ा शुरू हुआ था, ज्यादा जो है बाद में शुरू हुआ अलग बात है, लेकिन अभी शुरू हुआ तो हमको भाई करना पड़ेगा। कंपाइलर उच्च स्तरीय भाषा को मशीनी भाषा में बदल देता है। बताओ ट्रू है कि फॉल्स? आज, आज कितना क्वेश्चन है, कौन पूछ रहा है भाई? ड्रीम गर्ल, बस खत्म होने वाला क्वेश्चन, अब कहां बचा है ज्यादा। तो बिल्कुल ये भी सही है, कंपाइलर जो होता है वो हाई लेवल लैंग्वेज को मशीन लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है। मशीन लेवल लैंग्वेज होता है जो मश-, मतलब कंप्यूटर को समझ में आता है, हाई लेवल लैंग्वेज होता है जो जिससे कोडिंग वोडिंग करते हैं हम लोग, लिखते हैं जो हम लोग को समझ में आता है, एक तरह के समझ लो। एबीसी कंप्यूटर आविष्कारक कौन है? एबीसी का कौन है भैया? तो ए बी, ए और बी दोनों हैं, याद रखना, ये और ये, इन्हीं दोनों के नाम पे एटन्सॉफ बेरी कंप्यूटर इसका फुल फॉर्म है। उन्नीस सौ सैंतीस में ये बनाया गया, ठीक है। जॉन विसेंट एटन्सॉफ, क्लिफोर्ड बेरी, इन दोनों का नाम था और इन्होंने अपने ही नाम पे, दोनों दोस्त थे, बेस्ट फ्रेंड, जैसे हम और आप बेस्ट फ्रेंड, वैसे भी बेस्ट फ्रेंड, ठीक है। तो उसका काम हो गया। आगे बढ़े, बस यहीं पे ख़त्म है। अब तीन क्वेश्चन है जो आज का ही है। अब लोग भेजे बारे काफ़ी इजी इजी थे। अभी देखो बहुत प्रश्न मेरे पास आए थे, पता है, कुछ ही मैं ले लेता हूँ उनमें से। बहुत का मतलब बहुत सारे ऐसे रहते हैं जो कई बार बताया हूँ, इतना जान लेना जो पढ़ा होगा अच्छे से उसका काम हो जाएगा। नवंबर 2017 यूएसएसडी कोड नहीं भाई, 2012 में हुआ था, एनपीसीआई द्वारा शुरू हुआ था, उन्होंने किया था, लेकिन उसका इम्प्लीमेंट बाद में हुआ बहुत तेजी के साथ, अलग बात है वो। ठीक है दोस्तों, तो बस यहीं पे क्लास को समाप्त करते हैं। फिर नाम ले लें किसका, अनन्या पांडे, राहुल दुबे, शिल्पा जायसवाल। सर मेरा कल एग्जाम है, ब्लेसिंग बहुत सारा है मेरा। छाया, राहुल, निखिल, सत्यम तिवारी, मोहम्मद नवील, एरिस वैद, एरिस वैद अच्छा नाम है भाई, मनु मिश्रा, मनु मिश्रा वही वाली जो पुरानी स्टूडेंट कि नई वाली, विष्णु, अंकुश राज, विशाल तिवारी, अंजलि मौर्य, रवि, साहिल प्रजापति, सुशील, सतवीर, ज्योति सिंह, मयंक, खुशी शर्मा और अजीत, निखिल दीक्षित। हो गया सबका। विष्णु राणा हो तो गया यार, सुनील कुमार, जिसका नाम हो जाए भाई वो कमेंट ना करो, ताकि जो बाकी है उनका नाम भी हो जाए, क्योंकि अब कब क्लास होगी पता नहीं, वैसे कल आ सकता हूँ मैं, अभी बहुत सारा काम है मुझे, बहुत बिजी ज़िंदगी है जब समझते हो ना, क्योंकि मैथ पढ़ाने के लिए बहुत लोग डिमांड कर रहे हैं, मैथ पढ़ाने के लिए बहुत लोग ओ लेवल, बहुत लोग ट्रिपल सी, तो जान, जानते हो ना अकेला क्या क्या करूँगा मैं, लेकिन आप लोग का प्यार है सब, बस यही समझो, ठीक है। तो बस मिलते हैं अब अगली क्लास में, आज के लिए इतना ही, आज यहीं पे क्लास को समाप्त करते हैं दोस्तों, मिलते हैं फिर अगली वाली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।